अजमेर नगरनिगम के वाड 2019 सित ट्रामबे इस्टेशन के नजदिक नई खुली शराब की दुकान को लेकर हंगामा खड़ा हो गया इस्थानिये व्यापारियों और बाशिंदों ने शराब की दुकान का विरोध करते हुए नई खुली शराब की दुकान पर ताला जड़ दिया इस्थानिये लोगों का आरोब था कि आपकारी नियमों को ताक में रखकर यह शराब की दुकान खोलने की अनुमती दे दी गई है जबके इस इस्थान के पास ही तीन तरफ मंदिर होने के साथ ही आवासी बस्ती है इस मामले में रोचक मोड तब आया जब उस भवन की मालकिन ने ही दुकान पर ताला लगा दिया जिसमें शराब की दुकान खोली गई थी भवन मालकिन का कहना है कि उनके बेटे ने बिना घरवालों की इजाजत के ही यह दुकान किराय पर दे दी इस्थानिये लोगों ने आपकारी विभाग से इस शराब की दुकान को निरस्त कराने या अन्य इस्थान पर इस्थांतरित कराने की मांग की है मेरे को इतना बोला फिर मैंने उसको मना किया और उसके वाजो दी आज क्यों लेकर आया जब मैंने मना किया ना तो नहीं लाना चाहिए उसको मेरे को पसंद नहीं है मैंने खोलने दूंगी ताला लगा दिया मैंना दुकान मेरी को मना करना वाला मालिक मैं हूं कमला देवी मालूम चला है वैसे तो दो-तीन दिन से परक्रिया चल रही थी खुलने के लेकिन ऐसा विश्वास नहीं था कि ठेका खुल जागा लेकिन आज सुबह यहां दारू का ठेका खुला है जबकि इसके बाद में 50 मीटर माता जी का मंदीर इसके पास में फिर एक प्राचिन मंदीर है इस वज़े से सारे दुकानदार सारी सबने विरोध किया है और पूरा मार्केट बंद है जबकि जिस बच्चे ने दुकान खोली है किराय पे दिये या किसी कारण से दिये उनके मम्मी अब आपा खुद उरोध में है और आज इनकी मदर ने खुद ने ताला लगा के उरोध जता है और इनका यह कहना है कि ठेकर नहीं खुलेगा और इनको पता भी नहीं था खबर की हो सत्यता हो या खबर की अनकही दासता है होगी सच्चाई की वापसी SKV News सच्चाई की वापसी